हेलो फ्रेंड्स, आज आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल TECH WORLD में। आज मैं आपको बताती हूँ big Midas vendor application में fruits and vegetable shop को कैसे रजिस्टर करनी है। कल मैंने आपको बताई थी ग्रॉसरी मार्ट, आज मैं बताती हूँ big Midas vendor application में ही फ्रूट्स एंड वेजिटेबल shop को कैसे रजिस्टर करना है। ये big Midas vendor application, यहाँ पर आपको क्रिएट your account पर क्लिक करनी है। Then यहाँ पर फुल नेम एंटर करनी है। Then यहाँ पर ईमेल एंटर करनी है। Then यहाँ पर फोन नंबर एंटर करनी है। Then यहाँ पर OTP phone आपके फोन नंबर पर मिल जाएगी। Then password enter करनी है। Then register, ये हो गया रजिस्टर। आपको Store Listing में मैं फर्स्ट बताती हूँ, Store Listing पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपकी जो भी shop की नेम होगी ना उसे यहाँ पर एंटर कर दीजिए। Then यहाँ पर shop कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। Then यहाँ पर करंट लोकेशन सेलेक्ट करनी है, जो भी आपकी करंट लोकेशन हो। Then यहाँ पर स्टेट, then यहाँ पर सिटी, then यहाँ पर एरिया, then यहाँ पर एड्रेस, then यहाँ पर सेलेक्ट पान या Aadhaar selected. Then trade licence, store की लाइसेंस को यहाँ पर अपलोड करनी है। Then यहाँ पर FSSAI licence को सेलेक्ट करके अपलोड करनी है friend. Then your store photos, then register. Then ये हो गया action completed. Explore orders page, आपको ये इंटरफेस मिल जाएगा, ऑल ऑर्डर्स पेंडिंग और कंफर्म्ड और डिलीवर्ड और टोटल प्रोडक्ट। यहाँ जो आपको मेंबरशिप के बाजू में जो सर्कल दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर आपके सब्सक्रिप्शन डेज दिखाई देंगे फ्रेंड्स। और ऊपर जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। शेयर भी कर सकते हो आप इजीली। नेक्स्ट टॉप में जो 3 हॉरिजॉन्टल लाइंस दिखा रहे हैं ना फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको क्लिक करने पर आपको डैशबोर्ड मिल जाएगा, जैसे कि profile setting, add product, एडिट। और नहीं यहाँ पर ग्रीन लेबल वाला जो बटन दिखाई दे रहा है ना, तो एक्टिव स्टेट पर, एक्टिव मतलब आपकी स्टोर अवेलेबल है करके। आप इनएक्टिव करते हो तो आपकी स्टोर छुट्टी पर हो तो आप अनअवेलेबल हो तो आप इनएक्टिव भी कर सकते हो। Then profile setting पर क्लिक करनी है। Then यहाँ पर डिलीवरी और पिकअप का ऑप्शन है, आप डिलीवरी भी दे सकते हो, पिकअप भी दे सकते हो। मैं डिलीवरी दूंगी। Then how many kilometre serving, मतलब आप जितना दूरी पर अपना दुकान दिखाना चाहते हो दिखा सकते हो। जैसे कि किलोमीटर सेलेक्ट करनी है। Then यहाँ पर डिलीवरी चार्जेस एंटर करनी है। Then यहाँ पर फ्री डिलीवरी भी दे सकते हो। अगर प्रोडक्ट ज्यादा कीमती वाले प्रोडक्ट अगर ग्राहक खरीदेगा तो उस ग्राहक को आप फ्री डिलीवरी भी दे सकते हो। Then update, ये हो गया अपडेटेड। Then next में आपको करनी है ऐड प्रोडक्ट। यहाँ पर आपको प्रोडक्ट ऐड करनी है। Then यहाँ पर सब कैटेगरी ऐड करनी है। Then यहाँ पर ओरिजिनल प्राइस एंटर करनी है। Then यहाँ पर डिस्काउंट प्राइस, then यहाँ पर यूनिट, नेक्स्ट स्टॉक जितना है आपके पास उतना, then description, जो भी आप प्रोडक्ट के बारे में लिखना चाहते हो तो यहाँ पर लिख सकते हो। Then add photo, photo add करनी है, add product, product added, okay. Then आपको नेक्स्ट प्रोडक्ट ऐड करके मैं बताती हूँ फ्रेंड्स। प्रोडक्ट नेम, जितनी केजी होगी यहाँ पर आप मेंशन भी कर सकते हो। Then सब कैटेगरी, then इसका ओरिजिनल प्राइस, then यहाँ पर डिस्काउंट प्राइस, then यहाँ पर जो भी यूनिट होगी उसे, then यहाँ पर stock, then description, then photo, add product, product added, okay. ये हो गया प्रोडक्ट एडेड। अब एडिट भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो। Then मैं बताती हूँ एडिट प्रोडक्ट्स भी कर सकते हो यहाँ पर भी। Then orders भी चेक कर सकते हो, रेटिंग रिव्यूज भी जान सकते हो ये पेज पर। यहाँ पर आपको रिव्यूज मिल जाएंगे कस्टमर्स के। Then यहाँ पर सब्सक्रिप्शन करना है।
फर्स्ट मंथ में आपको 30 डेज के लिए 118 रुपीज का सब्सक्रिप्शन करना होगा। नेक्स्ट आपको अपडेशन मिलते जाएंगे फ्रेंड्स। अब मैं बताती हूँ 30 डेज का 118 रुपीज का पे नो करके। आप card, UPI, net banking, wallet जिसे चाहे कर सकते हो। मैं वैलेट से करती हूँ। Then यहाँ पर OTP enter करनी है, verify, action completed, payment successful हो चुकी है। आप शेयर ऐप भी कर सकते हो इजीली फ्रेंड्स। अब मैं आपको बताती हूँ big Midas customer application में कैसे रजिस्टर कस्टमर एप्लीकेशन में अपने shop को कैसे देख सकते हो। Big Midas customer application में आपको सेलेक्ट करनी है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। मैंने ओपन कर लिया है अपने दुकान को यहाँ पर। Then product को ऐड कर रही हूँ। Successfully added to cart, product add हो चुकी है। Then यहाँ पर product added, checkout, address, then continue, successfully ordered, okay. Then आपको जाके वेंडर एप्लीकेशन में चेक करनी है। जो मैंने यहाँ पर ऑर्डर किया था ना एप्पल, यहाँ पर एक्सेप्ट करनी है। एक्सेप्टेड। लोकेशन भी जान सकते हो आप इजीली। प्रोडक्ट एक्सेप्ट करने के बाद हमें आप कॉल नो पर डायरेक्ट भी बात कर सकते हो या फिर कंप्लीटेड करके कंप्लीटेड भी दे सकते हो। जितने भी मुझे ऑर्डर्स आए ना, मैं यहाँ पर कंप्लीटेड देती हूँ। ये हो गए कंफर्म्ड ऑर्डर और नोटिफिकेशन पैनल में आपको मिल जाएंगे your order has been delivered successfully करके। Then यहाँ पर आपके जो भी ऑर्डर्स हो गए ना, इजीली कस्टमर तक पहुंच जाएंगे। ये वेंडर्स के लिए है ऐप, बिजनेस ओनर्स और सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए बहुत इजी हो जाएगा डिजिटली अपने दुकान को शो करना। Thank you friends, thank you for watching this video. Like, share और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और नेक्स्ट shop को रजिस्टर करने का वीडियो मैं नेक्स्ट सेक्शन में आपको बताती हूँ। आप सीरीज को कंटिन्यू रखना। Thank you for watching this video. Thank you.